Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात कर रहे हैं Timing Of Suture Removal के बारे में। सूचर्स क्या होते हैं, जैसे हम अपने नॉर्मल लैंग्वेज में बोलते हैं, स्टिचेस भी बोलते हैं या फिर उसे हम टंके भी बोलते हैं। जब आ, कोई वुंड हो जाता है या घाव हो जाता है और ज़्यादा घाव हो जाता है या फिर कह लीजिए कि कट लग जाता है, तो डॉक्टर क्या है उसे स्टिच कर देते हैं, सूचर्स लगा देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि उनको रिमूव कब किया जाता है, कितना टाइम लगता है सूचर्स को रिमूव होने में, या फिर कितना टाइम पीरियड लिया जाता है जब सूचर्स लगाए जाते हैं और जब उनको हटाया जाता है, तो ये कितना टाइम लेता है, ठीक है। तो वही सारा इसमें हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हम लोकेशन की बात करेंगे कि हमारे बॉडी के किस एरिया की सूचर्स की हम बात कर रहे हैं और उसके अकॉर्डिंग ही टाइम की बात करेंगे। तो सबसे पहले आता है फेस। अगर फेस पे कोई वुंड हुआ है, कट लगा है या चोट लग गई है जहाँ पर हमें जो है वो स्टिचेस लगाने पड़ रहे हैं, तो अगर फेस पे स्टिचेस लगते हैं तो थ्री टू फाइव डेज़ यानी कि तीन से पाँच दिन लगते हैं स्टिचेस को फिक्स होने में या फिर जो वुंड है उसको ठीक होने में, ताकि उन स्टिचेस को हटाया जा सके। तो तीन से पाँच दिन के बाद जो है वो स्टिचेस हटा दिए जाते हैं। और उसके बाद आता है अगर स्कैल्प में हुआ है, स्टिचेस हुए हैं, तो सेवन टू टेन डेज़ यानी कि सात से दस दिन के बाद जो है वो स्टिचेस जो है वो रिमूव किए जाते हैं। उसके बाद आता है आर्म्स में, ठीक है, यानी कि बाजुओं में अगर सूचर्स लगाए गए हैं तो वो भी सेवन टू टेन डेज़ लेते हैं। उसके बाद आता है ट्रंक एरिया। ट्रंक यानी कि ट्रंक एरिया में कौन सा आता है हमारा, जो हमारे गर्दन से नीचे ले, से लेकर के एब्डोमेन तक जो एरिया होता है हमारा, वो उसे हम ट्रंक एरिया बोलते हैं। और यहाँ पर अगर कोई भी वुंड है, कोई कट है जहाँ पर स्टिचेस लगाए गए हैं, सूचर्स लगाए गए हैं, तो उसको रिमूव करने में जो टाइम लगता है वो टेन टू फोर्टीन डेज़ होता है। उसके बाद आता है लेग्स। लेग्स में भी कितना टाइम लगेगा अगर सूचर्स लगे हैं तो टेन टू फोर्टीन डेज़। और उसके बाद आता है हैंड और फीट। हैंड और फीट यानी कि आपके हाथ में या फिर पैरों पर लगे हैं स्टिचेस, तो उनको भी रिमूव करने करने के लिए जो टाइम होगा वो टेन टू फोर्टीन डेज़ होगा। और उसके बाद आता है पाम्स एंड सोल, यानी कि हथेलियों पर या फिर पैर के जो नीचे होता है, ठीक है, सोल बोलते हैं उसे हम, उसको टाइम लगता है रिमूव करने के लिए फोर्टीन टू ट्वेंटी वन days. तो यहाँ पर सभी एरिया की हमने बात की, फेस से लेकर के यानी कि सिर से लेकर पैरों तक की बात की। यहाँ पर हर एक एरिया में अगर कहीं पर भी सूचर्स लगाए गए हैं तो उसको रिमूव करने में कितना टाइम लगता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.